सबसे पहले आप सबको नए साल 2020 की बहुत बहुत शुभकामनाएँ और भगवान श्री गणेश से प्रार्थना करेंगे कि यह साल आपके लिए शुभ मंगलकारी हो। यह साल 2020 अगर हम परसेंटेज की बात करते हैं तो यह 50-50 परसेंट में आपको मिलेगा, 50 परसेंट का। जहाँ आपके जीवन में यह शुभ फलकारी 50 परसेंट आपको फल दे रहा है, अच्छे फल दे रहा है, वही 50 परसेंट विपरीत फल भी दे रहा है। लेकिन अगर ये विपरीत फल का उपाय आप करते हैं, अगर आप अपने ग्रह का, अपने लग्न का, अपनी राशि का और अपने खराब ग्रह को ठीक करने के लिए बताए गए उपाय और टोटकों का प्रयोग करते हैं तो श्रद्धाभाव से किया गया यह उपाय आपके आने वाले 50 परसेंट खराब को भी अच्छे फल में परिवर्तित कर देता है।
गुरु जी नया साल तुरंत अगले सौ दिनों में आपको क्या देने जा रहा है? कम से कम अधिकतम तीन चीज़ें बता दें।
आने वाले साल में ये जो 12 राशि है, 12 राशियों में सबसे पहले मैं बात करूंगा मेष राशि की। तो मेष राशि के लिए जो सबसे महत्वपूर्ण दिन है, अच्छा या बुरा, मैं आपको दोनों बताऊंगा। तो अच्छे के लिए जो मेष राशि वालों को मिलने वाला है वह 22 मार्च से 4 मई के बीच में जिनका प्रमोशन रुका हुआ है उनका प्रमोशन होने वाला है। नए व्यापार के, ट्रेडिंग के नए रास्ते बनने वाले हैं। विद्यार्थियों को सफलता प्राप्त होने वाली है, लेकिन इनको अपनी वाणी पर कंट्रोल करना पड़ेगा, अपने क्रोध से बचना होगा और जल्दीबाजी में कोई डिसीजन नहीं लेना होगा। वृष राशि, वृष राशि वालों के लिए 24 जनवरी से 30 मार्च के बीच में इनका भी प्रमोशन तय है। विद्यार्थियों को पढ़ाई में भटकाव हो सकता है, घूमने का उनका मन कर सकता है। घूमने से इनको सावधान रहने के लिए माँ सरस्वती और माँ लक्ष्मी की आराधना, दोनों की आराधना करनी चाहिए, तो इनका घूमने से मन हटेगा और पढ़ाई में स्थिरता प्राप्त होगी। मिथुन राशि वालों के लिए पूरा साल सावधान रहने वाला है, 2 या 3 माह को छोड़कर पूरे साल। शुरू के सितंबर तक वो अपने पार्टनरों से खासकर सावधान रहें।
प्लान बहुत अच्छा बनाएँगे। अगर कहा जाए तो ये भगवान श्री गणेश, माता लक्ष्मी और बजरंग बाणिका का पाठ करते हैं तो ये साल इनके लिए बहुत अच्छा होगा। साथ में महामृत्युंजय का जप भी करें तो मिथुन राशि वालों के लिए जो यह साल सेवेंटी परसेंट खराब है, वह हंड्रेड परसेंट सही हो सकता है। अप्रैल 2020, मई 2020 और जुलाई 2020 अगर ये अपने ग्रहों के विपरीत चाल चलेंगे तो नुकसान हो सकता है। और अगर यह उपाय करने के साथ पॉजिटिव के साथ चलेंगे तो यह शुभ फल में बदल सकता है। मकर राशि वाले, मकर राशि वालों को मार्च 2020, जून 2020, सितंबर 2020, नवंबर दिसंबर 2020 में सावधान रहने की ज़रूरत है। कहा गया कि भाग्यम फलम तो सर्वत्र न च विद्या न च पौरुषम। लेकिन फिर भी अगर आप भाग्य को जान रहे हैं और अगर आपकी कुंडली में कुछ सावधानी लिखी है तो आपको सावधान रहना पड़ता है, रहना भी चाहिए। कुंभ राशि वाले मार्च 2020, मई 2020, अगस्त 2020, अक्टूबर और नवंबर 2020 में सावधान रहें। मैं बार बार सावधान रहने को कह रहा हूँ, ये नहीं कह रहा हूँ कि किसी ग्रह में बहुत बुरा फल या बहुत बुरा समय आने वाला है। इसके पीछे कारण क्या है मैं बता रहा हूँ आपको, क्योंकि ब्राह्मण को अपने मुख से गलत नहीं कहना चाहिए, क्योंकि ब्राह्मण सरस्वती का उपासक होता है, लक्ष्मी का नहीं। अगर उसने गलत कह दिया तो वो एक प्रकार से श्राप हो जाता है, फिर उसे काटने के लिए उसको फिर ब्राह्मण को दूसरा उपाय करना पड़ता है। इसलिए मैं सदा से आपको सावधान करता रहा हूँ। अब है राशियों में बारहवीं राशि मीन राशि। मीन राशि वालों को जनवरी 2020, अप्रैल 2020, मई 2020, जून 2020 और अक्टूबर 2020, इन मासों में इन बारह राशि वालों को सावधान रहना है। इन बारह राशि के बाद जो राशियाँ जो महीने बच रहे हैं वह उनके लिए शुभ फल प्राप्ति का है।
मैं फिर से आपसे कहूँगा कि अगर बताए गए टोटके उपाय को अगर आप श्रद्धापूर्वक करेंगे तो जो खराब मास आपके लिए है वो भी आपके लिए सुफलकारी हो जाएंगे, अगर आप विश्वास और श्रद्धा से बताए गए उपाय को करते हैं तो। नए साल में अगर हम राशियों की बात करें तो मैं तीन चार चरण में आपसे बात करूंगा। मेष, वृश्चिक, मिथुन, इन तीन राशियों वालों के लिए अगर जो मिलने वाला है तो वह प्रमोशन मिलने वाला है, व्यापार में तरक्की मिलने वाली है। छात्रों के लिए वृश्चिक राशि सफलता लेके आने वाला है और वृश्चिक राशि के व्यवसाय वालों के लिए अकस्मात लाभ की लाभ भी लेकर आ रहा है। अगर वह शेयर के काम में व्यस्त हैं, शेयर का काम उनका व्यवसाय है या कोई अकस्मात कार्य कर रहे हैं प्रॉफिट वाला, ट्रेडिंग वाला, तो अकस्मात हंड्रेड परसेंट उनके ज़िंदगी में यह साल लाभ लेके आ रहा है। मेष राशि वालों के लिए जो साल में सबसे बढ़िया दिन लेके आने वाला है, जो सबसे बढ़िया माह लेके आना है, आने वाला है, वह है जनवरी का। मेष राशि वालों के लिए जनवरी से उनके भाग्य, उनके ग्रह उनके फेवर में हो जाएंगे। खाली अगर उनको सावधान रहना है तो अपनी क्रोध वाली वाणी से, उनको जल्दीबाजी करने से, जल्दी में राय लेने से या जल्दी में कोई डिसीजन करने से उनको बचना है। फरवरी महीना और मई महीना, सितंबर महीना और अक्टूबर का महीना उनके लिए सावधानी पूर्वक वाला है। इस माह में वह कहीं पे भी पैसा लगाने से बचे, किसी को पैसा उधार न दें, कटुवाणी से बचे। इसे में आपका राशिफल भी आ जाएगा कि पारिवारिक जीवन के लिए यह माह सावधान रहने वाला है, किसी दूसरे प्यार के चक्कर में न पड़े, सावधान रहें, तो इनके लिए यह माह भी शुभ हो होगा।